पिछोर विधानसभा क्षेत्र के कांग्रेस प्रत्याशी अरविंद लोधी के समर्थन में आज पिछोर में विधायक केपी सिंह कक्काजू ने छत्रसाल स्टेडियम में विशाल आमसभा को संबोधित किया। इस आमसभा में हजारों की संख्या में जनता पिछोर विधायक पूर्व मंत्री केपी सिंह कक्काजू को सुनने छत्रसाल स्टेडियम पहुंचे। इस आम सभा में कांग्रेस के तमाम पदाधिकारी एवं विधानसभा प्रभारी सतीश फौजी मंच पर मौजूद रहे। आम सभा के चलते भाजपा छोड़कर आए देवेंद्र सिंह यादव ने सैकड़ों कार्यकर्ताओं के साथ कांग्रेस प्रत्याशी अरविंद लोधी के समक्ष कांग्रेस में सदस्यता ली। पिछोर विधायक पूर्व मंत्री केपी सिंह कक्काजू ने कांग्रेस प्रत्याशी अरविंद लोधी को ईमानदार छवि का नेता बताया। विधायक केपी सिंह ने मंच से कहा कि अरविंद लोधी जी एक साल पहले ही मुझसे जुड़े थे और एक साल के अंदर अरविंद लोधी की पत्नी जनपद अध्यक्ष बनी और पिछोर विधानसभा से अरविंद लोधी को कांग्रेस पार्टी ने टिकट दिया। विधायक केपी सिंह ने कहा कि कांग्रेस में टिकट लेने के लिए नेताओं की चप्पल घिस जाती है और उन्हें टिकट नहीं मिलता और अरविंद लोधी को घर बैठे ही कांग्रेस पार्टी ने टिकट दिया। कहीं ना कहीं ईश्वर का ये संकेत है कि अरविंद लोधी पिछोर विधानसभा का नेतृत्व करे और विधायक चुनकर आए। विधायक केपी सिंह ने कहा कि अरविंद लोधी ईमानदार व्यक्ति हैं और उन पर किसी भी तरह का कोई प्रकरण दर्ज नहीं है और न ही वह कभी जिला बदल रहे हैं और न ही उन पर कोई आपराधिक मामले हैं। और कुछ नेता ऐसे होते हैं जिन पर कई मामले दर्ज होते हैं और कई बार हार जाते हैं, हार हार कर नेता बन जाते हैं। विधायक केपी सिंह ने कहा कि हमने कभी किसी के साथ गद्दारी नहीं की तो कोई व्यक्ति हमारे साथ भी गद्दारी नहीं कर पाएगा। परिणाम वही आएगा जो आम मतदाता चाहता है। हम लोग जीत जाते हैं तो ऐसा लगता है कि हम बहुत बड़े नेता बन जाते हैं। कुछ लोग हार हार कर नेता बन जाते हैं। विधायक केपी सिंह ने कहा कि अरविंद लोधी एक साल पहले ही मेरे पास आया है और वह जीत कर आया है। इस तरह विधायक केपी सिंह कक्काजू ने कांग्रेस प्रत्याशी अरविंद लोधी के समर्थन में आज विशाल आमसभा को संबोधित किया। संवाददाता सचिन राजभट्ट की रिपोर्ट।